Students, good morning everyone. Chapter Work Energy and Power, lecture number first for class 11th. तो आज हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, Work Energy and Power। तो उससे पहले दो प्रॉब्लम्स मेरे पास आई हैं related to the last chapter, that is laws of motion. तो एक बार मैं उनको डिस्कस कर देता हूँ, उसके बाद शुरू करते हैं Work Energy Power chapter को। तो एक तो उसमें पूछा है कि एक बार फिर दोबारा से एंगल ऑफ रिपोज को एक्सप्लेन कर दें। तो देखिए, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ आप केवल उसको पढ़िए, उसी को लिखिए। अगर आप बुक की हेल्प से इसको स्टडी करोगे या बुक के वाले को और मेरे वाले को कंपेयर करोगे तो आप देखोगे वहाँ पे कुछ अलग से लिख रखा है जो कि समझ से बाहर है, थोड़ा सा कम समझ में आएगा। वैसे लिखा वही है जो मैं आपको लिखूँ बताऊंगा, लेकिन वो थोड़ा सा आपको समझने में दिक्कत आएगी, इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा इजी वर्डिंग में चेंज करवाया था ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। देखिए क्या होता है कि सपोज मेरे पास ये कोई एक सरफेस है और ये है कि इंक्लाइंड प्लेन। ये क्या है? इंक्लाइंड प्लेन या इंक्लाइंड सरफेस, और इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, सपोज उसका मास है एम, और ये जो एंगल है ये है आपका थीटा। ठीक है, अब मैंने क्या किया कि जिस टाइम पे मैंने इसको देखा, ये ऑब्जेक्ट था रेस्ट में, मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, ये जो एंगल है आपका इसको इंक्रीज करना शुरू किया। क्या करना शुरू किया? इंक्रीज। थीटा की वैल्यू को इंक्रीज करना शुरू किया। धीरे धीरे जो आपका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है ये जो है इसको धीरे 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 बढ़ाना शुरू किया, और एक टाइम ऐसा आ गया कि आपका ऑब्जेक्ट स्लाइड करना शुरू कर गया। मैंने वहीं पे इसको रोका, वापस से क्या किया, एंगल कम किया। तो फिर धीरे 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 एरर एंड ट्रायल मेथड, पता है ना क्या होता है एरर एंड ट्रायल मेथड? करेंगे, गलती होगी, फिर दोबारा रिपीट करेंगे, फिर गलती होगी, फिर दोबारा रिपीट करेंगे, and time comes at which we are successful. एक टाइम आएगा जहाँ पे हम क्या हो जाएंगे, उसमें कामयाब हो जाएंगे। तो वही कंडीशन यहाँ पे हमने की कि हम बार बार इसको ऊपर लेके गए, ये चल पड़ा, फिर रोक दिया, फिर चल पड़ा, ऐसे करके एक टाइम ऐसा आया थीटा की एक ऐसी वैल्यू आ गई, थीटा की एक ऐसी वैल्यू आ गई, सपोज वो मान लिया थर्टी डिग्री आ गया, थीटा की वैल्यू एक ऐसी आ गई, सपोज वो कितना आ गया थर्टी डिग्री। अगर इस थर्टी से एक पॉइंट भी, यानी अगर आपने थर्टी पॉइंट टू भी कर दिया, अगर आपने थर्टी पॉइंट टू भी कर दिया तो आपका ऑब्जेक्ट स्लाइड करेगा, और अगर आपने थर्टी पे रोक के रखा तो ये किसमें रहेगा, रेस्ट में। It means the angle that is thirty degree is known as angle of repose. उस थर्टी डिग्री को क्या बोलेंगे, एंगल ऑफ रिपोज। अब यहां से आपको बनानी इसकी स्टेटमेंट, ये थर्टी डिग्री है क्या, ये, ये वो मिनिमम एंगल है किसका, इंक्लाइंड सरफेस का ऑन स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस। किस किस के बीच में, हॉरिजॉन्टल और इंक्लिनेशन सरफेस या इंक्लाइंड सरफेस के बीच में वो एंगल है या एंगल की वो मिनिमम वैल्यू है जिसके कोरस्पॉन्ड या ये जिसके कोरस्पॉन्डिंग जो object just at the verge of slide, कि कहां पे है ऑब्जेक्ट स्लाइड करने के बिल्कुल किनारे के ऊपर है कि अगर इससे ज्यादा हो गया तो ऑब्जेक्ट आपका स्लाइड कर जाएगा। या अब बुक में देखो क्या लिख रखा है, it is that maximum value of angle of inclination corresponding to which the object is at rest on inclined plane and at just at the verge of sliding. इसका मतलब समझिए वही है, ये भी वही है। मैक्सिमम एंगल क्यों बताया इसने कि इंक्लिनेशन को मैक्सिमम वहां तक ले जाइए जहां तक ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहे, तो इस मैक्सिमम एंगल तक आपका रेस्ट में रहेगा, इससे ज्यादा अगर और हो गया तो अब रेस्ट में नहीं रहेगा। तो वही बात होगी, ये भी, ये भी वही बात होगी, इसी को क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ रिपोज। ठीक है, चलिए अब देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया था आपसे। एक क्वेश्चन और आया था जो प्रॉब्लम के फॉर्म में आया। ये आपके पास एक डायग्राम था जो मैंने बना के छोड़ा था, और इस डायग्राम में आपको सबसे पहले पता करना है the object is in rest और इन मोशन। ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है। तो सबसे पहला क्या पता करना था, ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है। तो सबसे पहले क्या करोगे, इसका एफ बी डी बनाओगे। जब एफ बी डी बनाओगे तो एक एंगल आप, सॉरी, एक फोर्स आपका नीचे लग रहा है, that is M G. Clear? M G की जगह पे क्या लिखूंगा, फोर इंटू में जी, फोर इंटू में जी। क्लियर है? नाउ रिजोल्ड फोर इंटू में जी इंटू टू रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स। तो इसको अगर मैं रिजोल्व करूं तो एक इधर आएगा और एक आपका इधर आएगा, एक इधर और एक इधर। इसका एंगल पता है, इसका एंगल पता है, ये लो भाई, इसका एंगल पता है। ये कितना आया, ये आया आपका, अ, M G cos thirty seven, four G cos thirty seven, और इसके अपोजिट में गया normal reaction, normal reaction N. ठीक है, अब देखिए इधर आपका क्या रहेगा, ऑब्जेक्ट कहाँ चलने की कोशिश कर रहा है, नीचे, तो ऊपर क्या लगेगा, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो इसको मैं एफ लिख देता हूं, और इसका अपोजिट डायरेक्शन में क्या रहेगा आपका, यहाँ पे क्या रहेगा, इसका कंपोनेंट 37, जो एम जी आपका आया ना, एम जी, ये इसका कंपोनेंट, तो ये एंगल थीटा था, तो ये आपका 90 है इन दोनों के बीच में, तो यहाँ पे क्या आएगा, four G sine thirty seven degree. अब <clears throat> अब आपको पता करना है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है। तो ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है, तो उसके लिए सीधा सीधा ये पता करना है कि ये फोर्स ज़्यादा है या ये ज़्यादा है। तो ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन मैं किसके हेल्प से निकाल लूँगा, अगर ये पता पहले मैंने लिखवाया था, अगर आपको पता करना है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है तो coefficient of static friction use कीजिए। क्या यूज कीजिए? Coefficient of static friction. तो इसके लिए मैं क्या लिखता हूँ, static friction is equal to mu S into normal reaction N. तो वैल्यू पुट कर लीजिए, स्टैटिक फ्रिक्शन म्यू एस की वैल्यू कितनी है 0.3 इंटू में एन की वैल्यू कितनी है 4 इंटू में 10, 10 मैं यूज कर रहा हूँ जी के लिए, इंटू में कोस 37, कोस 37 पे होता है फोर अपॉन फाइव, यही होता होगा बेस जी बिल्कुल four upon five, five into two, ठीक है। तो ये आपका हो गया, यहाँ पे 2 आ गया, तो ये आ गया चार दूनी आठ दूनी सोलह, F S is equal to sixteen into zero point three, as it is रहने दीजिए, कुछ भी चेंज नहीं करना, इतने न्यूटन आ गया, यहीं पे छोड़िए इसको। आगे देखिए अब, अब इसकी वैल्यू देखिए क्या है, फोर इंटू में टेन इंटू में फाइव अपॉन थ्री, नहीं थ्री अपॉन फाइव, उल्टा कर दिया, upon three upon five, five two जा टेन, तो तीन दूनी छः और छः चौक चौबीस, ये आ गया चौबीस, तो करना ही पड़ेगा सोलह इसको, तो ये आएगा सोलह ती अड़तालीस, चार सोलह और चार बीस। ये ऊपर वाला कम है, ये ज़्यादा है, तो ऑब्जेक्ट इन मोशन, एक का आंसर आ गया, किसमें ऑब्जेक्ट मोशन में है, क्योंकि फोर जी, यहाँ पे देखिए four G sine thirty seven degree is greater than F S, F S clear है। अब दूसरा पार्ट है हमें निकालनी एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन निकालने के लिए पहले फ्रिक्शन निकालना पड़ेगा, कौन सा ऑब्जेक्ट किसमें है, मोशन में है, यही आया होगा ना, मोशन में ही आया है ना, नीचे वाला ही बड़ा आया होगा, हाँ यही बड़ा आया है। ऑब्जेक्ट किसमें है, मोशन में है। अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो एफ एस यूज ना करके क्या यूज करोगे, काइनेटिक फ्रिक्शन यूज करोगे। काइनेटिक फ्रिक्शन के लिए किसका यूज होगा, 0.2 का। केवल और केवल ये चेक करने के लिए ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में, इसके लिए मैंने क्या यूज किया, इसके लिए मैंने यूज किया है आपका स्टैटिक फ्रिक्शन का कोफिशिएंट। और अब मैं एक्सेलरेशन और फ्रिक्शनल फोर्स निकालने के लिए, भाई ऑब्जेक्ट रेस्ट में तो नहीं है तो इतना फ्रिक्शन तो नहीं है ना सरफेस के बीच में, तो मैक्सिमम हो सकता था इतना 20.8 तो मैक्सिमम हो सकता था, लेकिन kinetic friction is less than static friction, that's why यहाँ पे एक्चुअल में अब ऑब्जेक्ट मोशन में है तो इसका मतलब ये हुआ कि इतना फोर्स इसके ऊपर नहीं है, तो यहाँ पे आंसर जो पूछा था फ्रिक्शनल फोर्स आया नहीं है अब तक, अब आएगा frictional force is equal to mu K into में एन, तो क्या आएगा F is equal to zero point two into में, हम्म, क्या था फोर into ten into three upon क्या है, कोस था, कोस था, यहाँ पे कोस था, तो ये है three up four upon five, four upon five, तो ये आ जाएगा टू, चार दूनी आठ, आठ चौक, अरे पहले वाले में ये चार यूज नहीं किया शायद, तो, तो रेस्ट में ही आएगा, अगर रेस्ट में आएगा तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। एक मिनट, जो अभी अभी सोल्व किया है उसमें एफ एस की वैल्यू आनी थी कुछ और शायद, तो ये आएगा जीरो पॉइंट थ्री इंटू में नॉर्मल रिएक्शन कुछ और यूज कर दिया शायद, फोर यूज नहीं किया मैंने, फोर इंटू में टेन इंटू में four upon five, five to जा चार दूनी आठ चौक बत्तीस, भाई बिल्कुल नहीं है, नहीं है, सब कुछ भी निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और आपके पास नीचे वाला फोर्स जो आया, इस डायरेक्शन वाला फोर्स, ये कितना आया, फोर इंटू में टेन इंटू में, अ, थ्री अपॉन फाइव, टू, तीन दूनी छः चौक चौबीस, चौबीस नहीं। देखिए अब यहाँ पे ये वाला फोर्स इससे कम आ गया भाई, नीचे वाला फोर्स जो ये वाला फोर्स है, यानी four G sine thirty seven is less than F S, it means object is in rest. कुछ भी निकालने की जरूरत नहीं है, एक्सेलरेशन इज जीरो और force of friction is equal to, ये भी आंसर यही रहेगा, कुछ भी निकालने की जरूरत नहीं है। मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, शायद ये फोर नहीं लिखा, ठीक है, तो उसको सही करना हो जाएगा, ठीक है। और कुछ भी निकालने की जरूरत नहीं है, अगर ऐसा हो जाता है तो एक्सेलरेशन जीरो आ गया, ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हमने बता दिया। तो यही आपको टास्क दिया था, तो कुछ एक बच्चों की प्रॉब्लम ये थी, तो अपनी सोल्व कर लें। नेक्स्ट अब हम शुरू कर रहे हैं Work Energy Power। तो सबसे पहले Work को उठा लेते हैं और उसी को एक्सप्लेन कर देते हैं। What is Work? तो ये Work आप शायद पढ़ चुके हो, ये चैप्टर Work Energy Power आपका नाइन्थ क्लास में भी है, एज it is, कुछ भी इसमें अलग है नहीं, कुछ इसमें और ज़्यादा है, उसमें थोड़ा सा कम था, इसमें एक्सप्लेनेशन ज़्यादा हैं। लेकिन जिसने अगर नाइन्थ में जिसको मैंने पढ़ाया है तो फोर्स जो Work है और एनर्जी है, पावर थोड़ा सा कम होता है नाइन्थ क्लास में, अदरवाइज Work और एनर्जी जितनी इलेवंथ में उतनी मैंने नाइन्थ में पढ़ाई थी, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अब आपको मैं बता देता हूँ, फिर दोबारा से रिपीट करते हैं। Work, Work क्या होता है? देखिए जनरली अगर हम देखें तो कोई आदमी सुबह से लग रहा है, पसीना पसीना हो रहा है, बहुत सारा काम उसने कर दिया, लेकिन हो सकता है कि जिस तरह से साइंस ने इसकी डेफिनेशन बताई है, इसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग उसका Work जीरो भी हो जाए, ऐसा हो जाता है ना, हाँ ऐसा हो सकता है। तो इसलिए यहाँ पे जो Work की डेफिनेशन है वो कुछ हटके है, वो कुछ हटके है। If the object is displaced in the direction of force then work is said to be done, तो Work आपका हुआ, अदरवाइज नहीं हुआ। मीन्स यहाँ से डिस्प्लेसमेंट का रिलेशन है Work के साथ। किसी ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट अप्लाइड फोर्स की डायरेक्शन में होता है या अप्लाइड फोर्स के कारण उसके अंदर डिस्प्लेसमेंट होता है तो ही Work डन हुआ, अदरवाइज Work डन नहीं हुआ। तो नोट कर लीजिए Work की definition, work is said to be done by a force. Work is said to be done by a force when the force applied on body, when force applied on the body displaces the body from its position, displaces the body from its position. Work is said to be done if the object is displaces from its position on applied या on the application of force. ठीक है, फोर्स अप्लाई करने के बाद अगर ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन से हिल जाता है, डिस्प्लेस्ड हो जाता है तो, तो work हुआ, अदरवाइज नहीं हुआ, अदरवाइज नहीं हुआ। अब देखिए फोर्स का डिस्प्लेसमेंट के साथ रिलेशन, it means force एक वेक्टर क्वांटिटी होगी है। फोर्स क्या है? एक वेक्टर क्वांटिटी। क्या work भी वेक्टर होगा? नहीं होगा, क्योंकि आपने पढ़ा होगा work is equal to F dot S होता है, यानी scalar product of a vector is a dot product of a vector is a scalar quantity. तो work डॉट प्रोडक्ट होता है दो ऑब्जेक्ट जो, अ, वेक्टर क्वांटिटीज का। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो यहाँ से एक कॉन्सेप्ट आपका आएगा जो आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना। ये तो जो डेफिनेशन थी नाइन्थ क्लास वाली थी, स्टैंडर्ड की डेफिनेशन अब बनाएँगे, देखना आप समझना इस चीज़ को। ये मेरे पास, ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया 50 न्यूटन। कितना लगाया? 50 न्यूटन, जिसकी वजह से ये ऑब्जेक्ट इस पोजीशन से इस पोजीशन पे डिस्प्लेस्ड हो गया। सपोज इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट कितना आया? एस। क्लियर है? यही 50 न्यूटन फोर्स एक लड़का और था, उसने इसी ऑब्जेक्ट पे इस डायरेक्शन में लगाया, तो इसके अंदर क्या डिस्प्लेसमेंट यही होगा या कुछ अलग होगा, कम होगा या ज़्यादा होगा, ये बताइए मेरे को। बिल्कुल कॉमन सा एग्जाम्पल देखिए, मैं कह रहा हूँ इस बोर्ड को आगे स्लाइड करना है और मैंने फोर्स लगाया ऐसे, यानी तिरछा ऐसे फोर्स लगाया। दूसरे बच्चे ने जिस साइड में स्लाइड करना था उसी डायरेक्शन में फोर्स लगाया। क्या work दोनों का बराबर होगा? कभी भी ऐसा पॉसिबल है ही नहीं कि दोनों का work बराबर हो जाए, ऐसा पॉसिबल है ही नहीं work दोनों का बराबर हो जाए। तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो ये स्टेटमेंट हमने अभी अभी लिखी है work की, थोड़ी अधूरी सी है। वो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट है तो, तो वो तो work नहीं होता। तो फिर क्या होता है, तो फिर क्या होता है, ये होता है Force in the direction of displacement into displacement is equal to work. जितना फोर्स डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में लगा वो इनटू में displacement is equal to work, that is the correct. ये बिल्कुल सही है, 100% सही है। तो इसका मतलब ये हो गया कि मैं कहूँ कि force in the direction of displacement into displacement is equal to work, is equal to work. ये होता है आपके पास एक्चुअल डेफिनेशन। अगर फिजिक्स में बिल्कुल सही 100% प्योर यानी 100 टका सही अगर कोई डेफिनेशन है तो वो वर्क की होती है। वो क्या है? Force in the direction of displacement into displacement is equal to work. और, और ये भी हो सकता है displacement in the direction of force into force, displacement in the direction of force into force is equal to work. दोनों तरह के न्यूमेरिकल्स मैं आपको करवा के दिखाऊँगा, जिसमें एक में component of force in the direction of displacement use होगा तो एक में component of displacement in the direction of force use होगा। दोनों से आपके न्यूमेरिकल में करवा के दिखाऊँगा, जो मैं बोल रहा हूँ उसको मैं प्रूव करके दिखाऊँगा न्यूमेरिकल्स की हेल्प से। और वो न्यूमेरिकल्स में जो मैं तरीका बता रहा हूँ आपको, force into displacement in the direction of force, और एक क्या बताया है, displacement into force in the direction of displacement. Means एक बार फोर्स का कंपोनेंट यूज करके सोल्व करूँगा और दूसरे न्यूमेरिकल को फोर्स का कंपोनेंट यूज करके आप सोल्व कर ही नहीं सकते, उसमें डिस्प्लेसमेंट का ही कंपोनेंट यूज करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये दोनों डेफिनेशन बिल्कुल सही है। एक तो ये है और दूसरी क्या है, और work is equal to, work is equal to displacement in the direction of force into force. ठीक है, displacement in the direction of force into force. इसका मतलब ये हुआ कि एक में, इसमें तो कंपोनेंट ऑफ फोर्स यूज हुआ और डिस्प्लेसमेंट कंप्लीट यूज हो गया, और इसमें कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट यूज हुआ और फोर्स कंप्लीट यूज हो गया। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, इसी के ऊपर अप्लाई करके देखते हैं कि इसको नोट कर ली डेफिनेशन वर्क की। ये जो दो डेफिनेशन अब लिखी है ये है, अ, एक्चुअल में मेन जो डेफिनेशन है वो, जिनसे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को आप सोल्व कर पाओगे। चलिए देखिए, अभी मैं आपको एक छोटा सा यहाँ पे डायग्राम है उसके हेल्प से समझाता हूँ कि ये मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास है एम, मैंने इसके ऊपर फोर्स लगाया एफ, और यहाँ पे एंगल जो है इस हॉरिजॉन्टल के साथ ये बना थीटा, जिसकी वजह से इस डायरेक्शन में इसमें डिस्प्लेसमेंट हुआ एस।
Now according to definition work is equal to, work is equal to force in the direction of displacement. इस डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुआ है ना ऑब्जेक्ट, तो ऊपर कितना लगा हमारे किसी काम का नहीं है, हमारे किसी काम में वो नहीं आएगा, हमारे किसी काम में वो नहीं आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि मैं ये फोर्स निकाल लेता हूँ, तो ये फोर्स क्या होगा, इसको दो कंपोनेंट में रिजोल्व कर दीजिए, तो एक इधर आएगा और एक इधर आएगा। इधर क्या आएगा एफ कोस थीटा, इधर क्या आएगा एफ साइन थीटा। क्लियर है? तो <clears throat> डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या हुआ formula, F cos theta into S, ये आ गया एफ एस कोस थीटा। अगर आप लिखना चाहो तो आप इसको क्या भी लिख सकते हो, F dot S, F dot S. Clear है? ये है जो डेफिनेशन है जो 100% सही है। क्लियर है? नोट कर लिया होगा सभी ने। Work is equal to F dot S, यहाँ पे वेक्टर लगा लेना भाई, डॉट प्रोडक्ट किया है ताकि कोस थीटा आपका आज के सोल्व करने के बाद F S cos theta, F S cos theta. Now write down the dimensional formula and SI unit of work. Work के एसआई यूनिट और डायमेंशनल फॉर्मूला यहाँ पे आपको बनाना है, बना दीजिए। Work, Work का डायमेंशन पहले क्या बनाइए, एसआई यूनिट। तो फोर्स की क्या होती है, न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट की क्या होती है, metre. Newton metre. Work is equal to newton metre. If on the application of, if on the application of 1 newton force object is displaced by 1 meter, then work is said to be one, 1 joule. SI unit of work क्या होती है, joule. SI unit of work क्या होती है, जूल। जूल Work की एसआई यूनिट होती है भाई जूल। तो नोट कर लीजिए, SI unit of work is joule, SI unit of work is joule. फिर आता है आपका, कई बार पूछ लिया जाता है, define 1 joule of work done, define 1 joule of work done. तो क्या आएगा, if, if the magnitude of force in the direction of, if the magnitude of force in the direction of displacement is 1 newton and due to application of this 1 newton and due to application of this 1 newton force the object is, and if application of this 1 newton force the object is displaced by 1 meter, then work is said to be equal to 1 joule, then work is said to be equal to 1 joule. या सिंपली क्या लिखोगे, if on the application of 1 newton of force object is displaced by 1 meter, then work is equal to 1 joule. Then work is equal to 1 joule. Now write down the dimensional formula for work. Work का डायमेंशनल फॉर्मूला लिख लीजिए। तो फोर्स, फोर्स का आप निकाल चुके, फोर्स का क्या होता है, कैसे आया था फोर्स का मैं बता रहा हूँ, कुछ बच्चों ने फर्स्ट यूनिट नहीं पढ़ी थी। Force is equal to, force is equal to mass into acceleration. Mass तो आपको तीन आपको मैंने याद रखने के लिए बोला था, एक किसका मास का, एक किसका लेंथ का, एक किसका टाइम का। मास का एम, लेंथ का एल और टाइम का टी, ये तीन याद रखने हैं बस। मास के लिए क्या लिखते हैं एम, लेंथ के लिए एल, टाइम के लिए टी। ठीक है, ठीक है। तो अब बताइए यहाँ पे मास का पता है क्या आपको, मास का क्या होता है एम, क्या एक्सेलरेशन का पता है? नहीं पता। तो एक्सेलरेशन का क्या करूं, डेफिनेशन लिख देता हूं। क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम, तो वेलोसिटी अपॉन में टाइम, तो एक टी आ गया, is equal to mass into velocity का पता है क्या आपका? नहीं पता। नहीं पता तो वेलोसिटी की डेफिनेशन लिख दीजिए। क्या आता है, लेंथ अपॉन में टाइम। क्या आता है, लेंथ अपॉन में एक टाइम और आ गया, तो टाइम की पावर होगी 2। आ गया डायमेंशनल फॉर्मूला किसका, वर्क का। तो लिख दीजिए एम, सॉरी फोर्स का एम वन एल वन और टी ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा minus two. That is the dimensional formula for force. तो फोर्स का लिखिए पहले, work is equal to dimensional formula of force into dimensional formula of, ये क्या है एस, एस क्या है डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है एक लेंथ, तो इसका क्या आएगा एल, तो क्या आ गया M one, M one L two T minus two, ये आ गया इसका डायमेंशनल फॉर्मूला। ये क्या आ गया इसका डायमेंशनल फॉर्मूला। उसके बाद आप नोट कर लीजिए, work is may be positive negative और zero, work is may be positive negative और जीरो, पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो। कहाँ से आएगा, यहाँ से निकाल सकते हो, work is equal to F S cos theta. Cos theta की वैल्यू कब पॉजिटिव होगी, कब नेगेटिव होगी, कब जीरो होगी। यहाँ पे थीटा की हेल्प से डिफाइन करना है आपको, पॉजिटिव वर्क कब होगा, नेगेटिव कब होगा, जीरो कब होगा। टास्क है ये आपकी, कब पॉजिटिव होगा, कब नेगेटिव, कब जीरो। बता दिया मैंने आपको, थीटा की वैल्यू पे डिपेंड करता है कि कोस थीटा की वैल्यू मैक्सिमम तो आपका वर्क भी मैक्सिमम, कोस थीटा की वैल्यू मिनिमम तो वर्क भी मिनिमम, कोस थीटा की वैल्यू जीरो तो वर्क भी जीरो। तो थीटा की वैल्यू क्या क्या रखें ताकि कोस थीटा की वैल्यू जो मैं अभी बता रहा हूँ मैक्सिमम, मिनिमम और जीरो बन जाए। वहाँ पे आपका आएगा पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो वर्क डन। ये आपकी टास्क है कि वैल्यू क्या रखोगे और कैसे आपका रिजल्ट आएगा। ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। मैं आपसे फिर दोबारा रिक्वेस्ट करता हूं कि पिछले चैप्टर जो आपका था लॉज ऑफ मोशन, उसकी नोटबुक कंप्लीट करके चेक करवा लें। अभी केवल और केवल 23 स्टूडेंट्स की नोटबुक मेरे पास आई है चेक होने के लिए, बच्चे अभी काफ़ी बचे हुए हैं, तो उन सभी से भी रिक्वेस्ट है कि वो मेरे से चेक करवा लें। आज की वीडियो में इतना ही, थैंक्स।